Hello friends, welcome to Beena's Kitchen. आज हम बनाने वाले हैं ब्रेड से बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी सा snacks. आप इस snacks को Evening snacks की तरह खा सकते हैं या बच्चों के lunchbox में दे सकते हैं। किटी पार्टी हो या गेट टुगेदर हो, इसकी ये शान बढ़ा देता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें और recipe अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं इस टेस्टी से snacks को बनाने के लिए। तो यहाँ पे एक कढ़ाई में हमने यहाँ पे दो बड़े चम्मच ऑयल को गरम कर लिया है, आधा छोटा चम्मच राई डाल लिया है। राई चटकने लगी है तो हम इसमें हमने एक कटा हुआ प्याज डाल लिया है। तो प्याज को हम दो मिनट के लिए फ्राई कर लेते हैं। तो फ्लेम को अभी हमने मीडियम पे रखा है और प्याज जो है ये फ्राई हो चुके हैं। वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर डाल लेते हैं, वन फोर टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल लेते हैं। मिक्स कर लेते हैं इन सबको। अगर आप मिर्च थोड़ा ज़्यादा खाते हो तो मिर्ची पाउडर थोड़ा ज़्यादा आप डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम इसमें बॉईल किया हुआ आलू डाल लेते हैं। दो आलू को हमने बॉईल कर लिया था, उसे छील लिया है और इसे हमने मैश करके डाल लिया है। इन सबको हम मिक्स कर लेंगे और साथ ही साथ हम नमक भी डाल लेते हैं। तो स्वाद अनुसार नमक डाल लिया है हमने और अब इसे मिला लेते हैं। तो इसे अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। ये आप देख सकते हैं आलू का स्टफिंग जो है, इसे में हमने धनिया का पत्ता डाल लिया है। इसे चटपटा बनाने के लिए इसमें हमने एक चम्मच नींबू का जूस डाल लिया है। इससे जो स्टफिंग है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है। तो इन सबको हम मिक्स कर लेते हैं और ये हमारा स्टफिंग तैयार हो चुका है। तो अब चलते हैं हम स्लरी बनाने की तरफ। स्लरी यानी कि मैदे का घोल। तो हम यहाँ पे मैदे का घोल बना करके तैयार करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच मैदा ले लिया है और थोड़ा सा इसमें हमने नमक डाल लिया है और इसे हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका घोल बना के तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा पानी एक बार हम इसमें नहीं डालेंगे वरना इसमें गुठलियाँ भी पड़ जाती है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँगे और इसे घोलते जाएँगे। तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से ये घोल बन के तैयार हो गया है। यहाँ पे हमने एक मिक्सर का जार ले लिया है और इसमें हम दो ब्रेड को तोड़ करके डाल लेते हैं और इसे मिक्सर में हम पीस लेंगे ताकि इसके ब्रेड क्रम्स बन के तैयार हो जाएँगे। ये आप देख सकते हैं हमारा फ्रेश बना हुआ ब्रेड क्रम्स तैयार हो चुका है। तो अब यहाँ पे हमने ब्रेड स्लाइस ले लिए हैं और इसमें आलू का बनाया हुआ स्टफिंग लगा लेते हैं। चम्मच से हमने इसे अच्छी तरह से स्प्रेड कर लिया है। एक दूसरे ब्रेड स्लाइस से हम इसे कवर कर लेते हैं और हाथ से हल्का सा प्रेस भी कर लेंगे इस तरह से। इस तरह से ये अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। अब एक चाकू की हेल्प से हम इसे काट लेते हैं। तो हमने इसे चार हिस्सों में डिवाइड कर लिया है।
तो ये छोटे-छोटे देखने में बहुत अच्छे लगते हैं और खाने में तो ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है ही। तो अब हम एक ब्रेड के स्लाइस को ले लेते हैं और इसे हम मैदे के घोल में डिप कर लेंगे इस तरह से, ताकि सब तरफ मैदे का जो घोल है वो अच्छी तरह से कोट हो जाए। और अब हम इसे ब्रेड क्रम्ब में कोट कर लेंगे। इस तरह से ये अच्छी तरह से कोट हो जाता है क्योंकि हमने इसमें मैदे का स्लरी लगाया हुआ है। और इस तरह से ये बनके तैयार हो चुका है। ये देखिए, देखने में ये कितना अच्छा लग रहा है। उसी तरह से हम दूसरे ब्रेड स्लाइस को भी तैयार कर लेंगे। इस तरह से जब हम इसे कोट कर लेते हैं मैदे के घोल से और ब्रेड क्रम्ब से, तो ये जो snacks है बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगते हैं। तो इसी तरह से इसको बना करके आप चाहें तो फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो बाकी के भी snacks हम इसी तरह से रेडी कर लेते हैं। और आप चाहें तो इसे एयर टाइट कंटेनर में रख लें और जब भी आपके गेस्ट आए तो फ्रिज से बस इसे निकालें और इसे फ्राई कर लें। बिल्कुल ये झटपट से बहुत ही टेस्टी से snacks बन के तैयार हो जाएंगे। तो अब चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए। फ्राई करने के लिए हमने ऑयल को गर्म कर लिया है। बहुत ज़्यादा इसे हमें गर्म नहीं करना है। ऑयल को हमने मीडियम गर्म किया है और इसमें हमने snacks को डाल लेते हैं फ्राई करने के लिए। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर हम इसे यहाँ शैलो फ्राई कर ले रहे हैं। बीच-बीच में हम इसे पलट लेंगे, तो बहुत ही सावधानी से इसे पलटें। और इस snacks को आप टमाटो केचप के साथ खा सकते हैं या धनिया की चटनी के साथ खा सकते हैं, या ऐसे भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। बिना किसी चटनी के भी इसे आप खा सकते हैं। तो इसी तरह से पलटते हुए हमने इसे दोनों साइड से फ्राई कर लिया है। तो अब हम इसके साइड्स को भी फ्राई कर लेते हैं। साइड साइड में ये कच्चे ना रहे इसलिए हम इसे इस तरह से खड़ा कर देते हैं और इसे बीच बीच में पलटते हुए हर तरफ से हम इसे पका लेंगे। तो एक साइड जैसे ही पक जाएगा तो हम इसे दूसरे साइड भी पकाएंगे और इसी तरह से चारों तरफ बिल्कुल क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेते हैं। तो snacks को अलटते पलटते हमने बिल्कुल अच्छा क्रिस्प कर लिया है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो ये आप देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी ये snacks बन के तैयार हुआ है। और आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब करता भी नहीं है, बिल्कुल ये ऑयली सा नहीं लग रहा है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। तो ये ब्रेड के snacks की recipe अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई recipe के साथ। Till then bye bye.